जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे करवा चौथ 2021 के शुभ मुहूर्त के बारे में कि आपको करवा चौथ व्रत की पूजा व कथा किस समय करनी चाहिए और करवा चौथ के दिन चंद्रमा निकलने का सही समय क्या रहेगा, क्योंकि इस दिन चंद्रमा निकलने का इंतजार हर सुहागिन महिला करती है, क्योंकि करवा चौथ का व्रत चंद्रमा के दर्शन के बिना अधूरा माना जाता है। ये व्रत चंद्रमा को अर्घ्य देने के बाद ही खोला जाता है। दोस्तों, इसके अलावा हम आपको इस वीडियो में राहु काल का समय भी बताएंगे, क्योंकि राहु काल अशुभ समय होता है। इस समय शुभ काम नहीं करने चाहिए। दोस्तों, इस बार राहु काल शाम को ही लगेगा और शाम को ही करवा चौथ की पूजा और कथा सुनी जाती है, इसलिए आप इस वीडियो को ज़रूर देखें और शुभ मुहूर्त में ही करवा चौथ की पूजा करें। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे चैनल World Best Magic को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि को करवा चौथ का व्रत रखा जाता है और इस साल करवा चौथ 24 अक्टूबर 2021 दिन रविवार को मनाया जा रहा है। सौभाग्यवती महिलाएं इस दिन अपने पति की लंबी उम्र के लिए व्रत करती हैं। इस व्रत की शुरुआत सरगी से होती है। इस दिन घर की बड़ी महिला या सास अपनी बहू को सरगी देती हैं। इस दिन पूरे दिन निर्जला और निराहार रहकर व्रत किया जाता है और शाम के समय महिला करवा चौथ व्रत की पूजा करती हैं। ध्यान रखें, महिला को पूजा के समय 16 श्रृंगार जरूर करना चाहिए और चंद्रमा निकलने से पहले आपको करवा चौथ व्रत की कथा भी जरूर सुन लेनी चाहिए। करवा चौथ के दिन शिव परिवार का पूजन किया जाता है और रात को जब चंद्रमा निकल आए तब आप चंद्रमा को छलनी से देखें। इसके बाद अपने पति को भी छलनी से देखकर पति पूजन के बाद उनके पैर छूकर उनका आशीर्वाद लेना चाहिए। इसके बाद पति के हाथों से पानी पीकर ही करवा चौथ व्रत का पारण किया जाता है। तो चलिए अब हम जानते हैं कि करवा चौथ की पूजा का शुभ मुहूर्त क्या रहेगा। तो आपको बता दें कि करवा चौथ पूजा का शुभ मुहूर्त शाम पाँच बजकर तैंतालीस मिनट से लेकर शाम छः बजकर पचास मिनट तक रहेगा। इस शुभ मुहूर्त की कुल अवधि एक घंटा सात मिनट की है। आप इसी समय करवा चौथ की पूजा एवं व्रत कथा सुनें। और बात करें राहु काल की, तो करवा चौथ के दिन राहु काल का समय शाम चार बजकर अठारह मिनट से लेकर शाम पाँच बजकर तैंतालीस मिनट तक रहेगा।
इस समय शुभ एवं मांगलिक कार्य करना वर्जित होता है। इस समय किए गए कार्य अशुभ फल देते हैं, तो आप इस समय भूल कर भी करवा चौथ की पूजा व कथा ना सुने। और अब बात करते हैं चंद्रोदय के समय की। तो आपको बता दें कि 24 अक्टूबर को चंद्रमा निकलने का समय रात आठ बजकर सात मिनट पर रहेगा, लेकिन हर शहर में चंद्रमा अलग-अलग समय पर नजर आएगा। अगर आप अपने शहर का चंद्रमा निकलने का समय जानना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में अपने शहर का नाम लिखकर पूछ सकते हैं। और चंद्रोदय के बाद चंद्रमा की पूजा और पति पूजन के बाद महिला अपने व्रत का पारण कर सकती हैं। इसके बाद आप कैसा भी भोजन और अन्न ग्रहण कर सकती हैं, लेकिन ध्यान रखें कि भोजन सात्विक होना चाहिए, यानी बिना प्याज लहसुन का बना भोजन खाना चाहिए। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल हो तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें। और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।